कि नमस्कार स्यासी रंग में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सुनीता पठेल स्यासी रंग हमारा विशेश कारकन जिसमें हम बात करते हैं उन खबरों की जो राजनीती के गलियारों में दिन भर रही सुर्ख्यों में और तेज होती गई आरोप प्रत्यारोप की जन्ग यारे स्यासी रंग तो सियासी रंग में सबसे पहले बात करेंगे मध्यप्रदेश की सियासत में क्या कुछ चल रहा है मध्यप्रदेश की 28 विधान सवा सीटों पर उप्चिनाव होने वाले और उप्चिनाव में बीजेपी हो या फिर कॉंग्रेस दोनों ही दल एक दूसरे के खिलाफ तावर तोड़ शिकायतें दर्ज करवा रहे हैं इसक्रम में बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा मुख निर्वाचन आयोक कारियले पहुँचे जहां उन्होंने निर्वाचन अधिकारी वीरा राना से मुलाकात करके शिकायत दर्ज करवाई मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान के बाद अब बीजेबी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने पूर्व सीम कमलात और सांसत डिगवजय सिंग पर आरोप लगाए हैं साथी प्रदेश अध्यक्ष कमलाथ, दिग्विजस सिंग और कॉंग्रेस के अन्य नेताओं की बयानों की भी शिकायत की है, जिस प्रकार से कमलाथ और दिग्विजस सिंग ने अधिकारियों को धंकाया है, इसकी भी उनने शिकायत की और निर्वाचन आयोग से यमांग की है कि ऐसे नेताओं के चुनाव प्रचार पर रोक लगाई जाए और अन्य कई मुद्दों पर हमने उनको भी शिकायत दर्ज कराई है और मुक्य निर्वाचन पदादिकारी से हमने मांग की है कि इस प्रकार के नेताओं के चुनाव प्रचार पर प्रत्वन्द लगाया जाए उनके ठड़ाब कड़ी कार्में की जाए लगना शुरू हो चुका है 28 अभिधान सभास सीटों पर योग चुनाव होने है और जहां प्रचार प्रसार का क्रम जारी है वहीं शिकायतों का भी क्रम जारी है आपको बतादी कि प्रदेश अदेक्ष वीडिशर्मा पहुचे निर्वाचा नायोक से शिकायत की हो और उन्होंने ऐसे तमाम नेताओं के चुनाव प्रचार पर रोख लगाने की बांग की है जो लगातार ऐसी बयान बाजिया कर रहे हैं जो कि राजनीती के लिए ठीक नहीं है हलाकि हर तरफ से इसको लेकर आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं तो पूर्व सीम कमलाथ और सांसा दिग्विजा सिंग पर उन्होंने गंभीर आरोप लगाए हैं प्रदेश अद्यक्ष कमलाथ दिग्विजा सिंग और कॉंग्रेस के अन्य नेताओं के बयानों की शिकायत दर्च कराते हुए उन्होंने कहा है कि ऐसे नेताओं के जो रैलियां हैं जो चुनाव प्रचार हैं उन पर रोक लगाई चाहिए तो निर्वाचन आयोक से मांग की है वीडिश शर्माने मध्यवदेश में अगामी जो चुनाव होने हैं 28 विधान सभा सीटों पर उस पर लगातार चुनाव प्रचार चल रहे हैं तमाम दिग्गत चाहिए वो कॉंग्रेस के हो या फिर बीजेपी के तम अपने अपने प् परते हों ने यह आरोप लगाए हैं कि तमाम ऐसे नेता चाहे वो किसी भी पार्टी के हो उनको रोकना चाहिए लेकिन अवीडी शर्मा ने सापतोर पर कहा है कि ऐसे नेताओं के चुनाव प्रचार पर भी रोक लगा दिनी चाहिए इस तरफ मध्यप्रदेश में जो सियास कर दिया ट्रांसफर उद्योग चलाया अवैद खनन करवाया इसलिए इनके इने सबक सिखाना बेहत जरूरी है वहीं दूसरी और तुलसी सिलावट शिवराज सिंग चोहान और जोती रदित सिंधिया की जोड़ी है जिनका धिये है विकास करना सिंधिया ने कहा कि जिन्द कर देने की भी अपील की और हमारे आप के लिए जी जान मेहनत करने वाला सेवक रहा है और जब कॉंग्रेस की सरकार बनी और उस सरकार में प्रश्का चारियों की अमान की लाइन खड़ी हो गई उस समय तुल्सी सिलावट गैसा योद्धा मैं पूछना चाहता हूँ कौन सा सरपंच अपनी सरपंची को पंदर महीने के बाद त्याग करता है ये तुल्सी सिलावट जिनको आपने अपना अशिरवात प्रदान किया इसने अपनी केवर विधाय की नहीं लेकिन मंत्री पत की कुर्बानी दी है सिंध्या जी नसाफ तौर पर यह आरोप लगाया है कि जो नेता है द्योग शलाते आये और जनता के लिए कुछ नहीं किया जनता से अपिल की है कि ऐसे नेताओं के लिए आप अपने दरवाद से बंद कर दीजे अश्राफ मंसूरी हमारे साथ जुड रहे हैं इंदोर से अश्राफ जिस प्रकार से चुनावी रैलियों में लगातार जनता को संबोधित करते हुए नेतन असर आ रहे हैं जब सिंधिया जी पहुंचे उन्होंने कहा कि जब शिवराज तोसी सिलावट और सिंधिया मिल गए ह तो आखिर दूसरी पार्टी में बचा ही क्या? अब जनता को उनके लिए दर्वाजे ही बंद कर देने चाहिए? इसे में तोसी सिलावट के लिए है। जो राजमाईश लगी वी है जोतिरादित्य सिंध्या खुद दो से तीन बार सावे रुप्त में जन्ता को संबोदित करने आच चुके हैं आज भी जब पहुंचे तो उनके निशाने पर एक बार फिर कमलनात और दिगविजे सिंग्ग की जोड़ी ही रही जोतिरादित्य सिंध्या ने साफ़ा कि जो पिछले पंदरा महा में कॉंग्रेस की सरकार थी वो ब्रष्टाचारियों का ड़ बन चुकी थी और दिगविजे सिंग और कमलनात ने प्रदेश में इन पंदरा महिनों में ब्रष्टाचार की चरंसिमा पर पहुंच गए थे ऐसे में जोतिरादित्य सिंध्या ने साविर की जंता से अपिल कि है कि कमलनात और दिगविजे सिंग के लिए अपने दरवाजे बंद कर दे और बीजेपी प्रत्याशी तो तो सिलावट को जिताने की यहां पर उन्होंने अपिल की और कहीं न कहीं यहां पर अगर बात की तो पंद्रा महीने और 15 साल के कारेकाल को लेकर दोनों ही पार्टिय अपने दावें गिनबार हैं कि हमारे कारेकाल यह उन्हों जो punणे झाल कारेकाल उसमें क्या कुश सरकारों ने की और साथ ही यह धूसे अरव प्रत्यारोप म्लय जंग वोछे उती नरदा रहे हैं बिल्कु सुनेता अब वक्त काफी कम बचा है इसे में दोनों ही पार्टी के निता अपने लिए वोट की जो है मनुवार करते में नजर आ रहे हैं मंगरश पार्टी की बात की जाए तो वे लगाता रही है कि पिछले पंद्रा माइने में जिस तरह से कमनास सरकार ने काम किया था चाहिए वो शुद्द के किलाफ युद्द अभियानों या दूसरे जो अभियान चलाया गयते हैं उनकी बात की जाए दूसरी तरफ बीजेप ये भी आरफ लगाते रहें कि कमलनाथ ने वा लब्भाउन को दलालों का अड़ा बना दिया तैए यहां पर जनता और जनता सब कुछ जानता के दरवार की फैसला होगा आला कि चंद्रवती गंज पहुंचे सिंधिया तोनोंने तमाम आरोप लगाए ट्रांसफर उद्योग अवैद खनन जैसे तमाम आरोप दिग्विजा सिंग और साथी पूर्व सियम कमलनात पर बहुत शुक्र आमार से जुड़ने के लिए तो अप्चुनाओं को लेकर लगातार आरोप प्रत्यारोप की जंग शुरू हो चुकी है तमाम जो पार्टी की दिगज है वो पहुंच रहे हैं जनता से अपील कर रहे हैं लेकिन अस बीच अपनी अपनी पार्टी की जीत के दावे भी कर रहे हैं कोटा विधायक रेणू जोगी ने PCC चीफ मोहन मरकाम के खिलाफ गोरेला पेंडरा मरवाही जुले के पुलिस अधिक्षाक और निर्वाचन आयोग के अब्सरवर से शिकायत कर अपराध दर्ज किये जाने की मांग की है तो वही दूसरी ओर रेणू जोगी को भी अब अमित जोगी के बाद हाट बाजारों में जनसंपर्क करने के आवेधन पर मंजूरी देने से सहायक निर्वाचन अधिकारी ने इनकार कर दिया है रेणू जोगी ने शिकायत करते हुए कहा कि PCC चीफ मोहन मरकान के द्वारा अपनी चुनावी सभाओं में उनके पती स्वर्गे अजीत जोगी को नकली परजी और पाखंडी जैसे अब शब्दों का उपयोग करके लगातार अपमानित किया जा रहा है और किसी की मौत के इस तरह का अपमान करना कॉंग्रेस की इस तरहीन राजनीती का परचायक है रेणू जोगी ने कहा कि मेरे पती ने 20 सालों तक मरवाही की जनता का प्रतिन्दित्व किया है और अनुसूचित जनजाती विभाग के कॉंग्रेस के अध्यक्ष भी 17 सालों तक जीत जोगी ही र और भारतिय नागरिक हैं नागरिक भारतिय समिधान से बढ़े हुए हैं और आने दीचे ना मतलब न्यायालय का फैसला उसका सम्मान करूंगी चानबीन समिती तो गठित है पूर में भारतिय जनता पार्टी के द्वारा वर्तमान में भी उसकी अध्यक्ष मतलब वहीं है जो पहले थी नाम लेना नहीं उचित समझती हूं फिर भी मतलब जो आईएस अधिकारी हैं रीना बाबा सहाब कंगाले जी तो वो जो सत्ता रहती हैं अधिकारी इतने दबे हुए हैं उनके प्रभाव से या उनके दबाव में कि वो जो चाहते हैं वही होता है तुरेडू जोगी की तमाम आरोब आपने सुने हाला की मरवाही उप्चुनाव में अब उनको दाखिल नहीं होने दिया जा रहा है और लगातार अब वे जनता के बीच न्याय की गोहार लगा रहे हैं अभी शेक गुपता मारे संबादता जुड़े हुए अभी शेक लगात जा रहा है लेकिन इस पूरे मामले में अब उनको इस जो न्याय रैली है ये भी करने से रोग दिया जा रहा है कोटा विधायक रोलू जोगी जेसी चीपादी की सरस्ते जो है उन्होंने निर्वाचन का रैलम जाके सिकायट किये पिसी जी मोहन मरका में अन्य कॉंगरिशी नेताओ के जो स्वरगी अजीज जोगी जो यहां मरवाही के पहले विधायक थे उनके खिलाब नकली आदिवा इस तरह के अब सब्सक्राइब कर रहे हैं तो इसके खिलाब उन्होंने निर्वाचन आयोग में आवेदन दिया है साथ ही जिस तरह से जो जन सभाएं कर रहे थे वेलू जोगी एवं उनके कारता है तो उस पे भी रोग लग गई है निर्वाचन अधिकारियों को कहना है कि कोरूना काल एवं अन्य सीजों के कारण उनके रोग लगाते हैं जन सभागों बिल्कुल अभिश्यक इस पूरे मामले में देखा जाये तो जिस प्रकार से जन सभा को संबोधित कर रहे है रेड़ू जोगी और पूरा जोगी परिवार लेकिन कहीं न कहीं अब उनका ये कह कि जाये तो एक और पक्ष भी निकल कर आया चात्यसगर्ण प्रदेश कॉंग्रेस की उपाध्यक्ष समाज कल्यान बोड की चेर्मन करूना शुकला ने भी कहा कि जब ये मामला पहले बीजेपी के पास रहा तब क्यों नहीं इस मामले को लेकर कुछ कहा गया तो कुल मिलाक साथ ही अभी अजी जोगी की निरन के बास सही भाजपा गुरू का अप नरम दिक्खाई देता है लेकिन जोगी परिवार के लिए मुश्क लिए लगतार मरवाही चुनाओ से बाहर होने के बाद भी बनी हुई है कि जिस सरह से नियाय यात्रा निकाल रहे हैं उसमें भी र लगातार इस उप चुनाओ के बीच लगातार जो की परिवार की उपस्थती जनता के दर्बार में देखी जा रही है बहुत शुक्रिया हमारे साथ अभी शेक जुड़े रहेगा मरवाही की ही दूसरी खबर पर हम बात करेंगे तो मरवाही में चुनाओ प्रचार में चामा हॉल है और यहां कॉंग्रेस प्रत्याशि भारी वहुमत से जीत दर्ज कराएंगे तो वहीं जिले में कॉंग्रेस का मौर्चा संभाले राज़त सुमंत्री ने तो यहां तक दावा कर दिया कि वोटों से पहले ही हम गिंती बता देंगे कि कितने वोटों से हमारी जी जो ग्राम पंचायक की मुझे जिम्मेदारी मिली हुई है उसमें मैं डोर टू डोर प्रचार करने के बाद तीन दीन के बाद मैं रायपूर गई फिर आई हूँ अभी चुनाओं के मद्दान आखरी तारिक तक रहूंगी मुझे तो पूरा माहॉल लोगों से चर्चा या लो के सभी नागरिक यहां की जंता लगातार हमारी बातों को सुन रहे हैं और कांग्रेस पाइटी की नेतियों सरकायर की योजनाओं से प्रभाइत हुए हैं हमें लगता है जो बीजेवी के प्रत्यासी है डाक्टर गंबिर सी इस गाउं से भी हम लीट करेंगे ऐसा मगर जो ह यहां से मरीज जाते थे उनके साथ भी अन्याई किया है उनकी सेवा ना करके अनाप सनाप रेट में यहां तक ही कोई किसी की डेथ हो गई थी और उनको जब तक पैसा नहीं दी गया उनकु तो मारवाही उप्चुनाओं की जंग में तमाम दिगज डेरा डाले हुए हैं ल हैं पिशेक लगाता है इस तरह आहँ कि बात की जाएं कि कोंग्रेस का पलडा हाला कि बारी जरूर नजेर आरहा है एक उत्साहा की बात की लेकिन यहां पर आप जानते होंगे कि प्याश्च देव कभी एक बयान आया था जिसमें उन्हों कहा था कि जो भी वोटर से यहां फैसना करेंगे कि कॉंग्रेस जित्ती के बाजपा तो यह साफ है कि भाजपा भी मैदान मुलत्री है तो वह भी कडी तक कर कॉंग्रेस को दे साहे लेकिन अतियुत साही जो है वो कॉंग्रेस के नेता नजर आ रहे हैं यह तक क्या दिया गया राजास्मुंत्री जी के द्वारा कि मैं तो वोट की गिंती भी करके बता सकता हूं वाला कि अभी तक वोट डले नहीं है चली बहुत शुक्रमासा जोडने के लिए तो कॉंग्रेस प्रत्याशी भारी महुवत से जीत दर्ज कराने की बात कर रहे हैं और यह भी कहा जा रहा है कि कॉंग्रेस का पलड़ा भारी है अला कि वोट से पहले यह बताना बेहद जो है नामुम्किन है क्योंकि जरनता ही य इंद्री मंत्री सलीम शेरवानी सहित कई नेता और कारेकरता सपा में शामिल हो गए हैं कुल मिलाकर एक बड़ा जटका यहां पर बसपा को लगा है सपा की राश्ट्या ध्यक्ष अकलेश यादावने सभी को पार्टी की सदस्यता दिलवाई इस दोरान अकलेश यादावन सरकार ने अपनी पूरी जिम्मेदारी तक नहीं निभाई पूरी दुनिया कोरोना से लड़ रही है और यूपी में टेस्ट की संख्या कम हो रही है मरीजों को इलाज नहीं मिल पा रहा प्रदेश में निवेश को लेकर सरकार के दावों पर भी अकलेश ने कई सवार उठा मुझे याद है लगातार जिस समय से कोविड नाइंटीन से लड़ना पड़ रहा है उस समय से लगातार ये बात कह रहे हैं कि टेस्ट जादे होने चाहिए टेस्ट लगातार हो जिस से कम से कम पता तो लगे कि आखे का बीमारी कितनी है लिगिन सरकार और सरकार के लोग ना आज बीमारी से लड़ रहे हैं ना ही जो लोग अस्पताल पहुँआ हैं तो सपा में शामिल हुए हैं बसपा के कई नेता और एक बड़ा जटका यहाँ पर बसपा के लिए माना जाएगा क्योंकि अखलेश यादा उन्हें सदस्रता दिलवाई है सभी बड़े नेतां को राजू हमारे समधा था लखनव से हमारे साथ जोड़े राजू जिस प्रक का अपने पहले सवाल में सबसे तेले अगर बात रहे हैं उस्तब की तो बुरा और बतीजे की जो लगाई है वो बर्चस्प की लड़ाई है बुगार जिस तरी के से अपने बतीजे का अभी पूर में चुनाबों में जो साथ छोड़ा था वो इस बड़ा ने हुआ जिसको इस पौरान अपने योगी सर्कार पर चंकर निशाना साथा और उन्हों ने कहा कि कोरोना काल में सर्कार में अपनी पूरी जिंदेदारी नहीं नहीं हुआई पूरी दुनिया कोरोना से लड़ रही है और एपी में टेश्ट करम हो रहे हैं मधिनों का इलाज नहीं नहीं प तो हो गए जिसका भी मिल गई यसाना भी साथिया पर यहां पर अगर बात करें इस तरीके से अदम ने जोगी सर्कार के साना भी साथा और उन्हों एक सब्सक्राइब देश्ट को लेकर सर्कार किये लिए रहे हैं डालों को अध्लेश आदम ने सवाल उठाए और का इस बिल्कुल राजू आपकी आवास थोड़ा कटकर आ रही है लेकिन अब बिल्कुल जिसकार से अगर बात की जाए बहुजन समाज पार्टी के कई दिगज नेता जिसमें तमाम जो नाम आप जिक्र कर रहे हैं त्रभू अंधत्य पूर्व केंडरी मंतरी सलीम शेरवानी जि योगी सरकार पर निशाना साथते हुए सपाई जो है वो नजर आ रहे हैं सपा कि जो अध्यक्ष अखले श्यादा उनका साफ्तोत पर कहना है कि अब जो है बाइस में बाइसिकल आएगी तो यह तमाम नेता बाइसकल में सवार होकर 2022 के चुनाव का लक्ष भेदन करने की त बिल्कुत तमाम आरोब भी लगा है और असा बीच एक बड़ा जटका बसपा को लगा है क्योंकि तमाम दिगज शामिल हुए बहुत शुक्रे राजी हुमार सा जुड़ने के लिए तो बहुजन समाज पार्टी के दिगज नेता त्रिभुवन दप्त पूर्व केंद्री मंत्री सलीम शेरवानी सहित कई दिगज नेता जो है अब वो सपा में शामिल हो चुके हैं और इस बीच सपा के राज्टिया द्यक्ष अखलेश यादाव का साफतार पर यही कहना है कि जो योगी सरकार का कारेकाल रहा है उसमें कोई भी ऐसा कारे नहीं किया गया चाहे वो महिलाओं की सुरक्षा का मुद्दा रहा हो या तमाम ऐसे मुद्दे विकास के मुद्दे तमाम ऐसे मुद्दे गिनवाए हैं अखलेश यादावने और इस बीच सबसे बड़े चो खबर यह है कि एक बड़ा जट दो हजार बाइस को चिनाओं को लेकर इसी के साथ ही सियासी रंग में उतना ही दीजे जासत कलम फिर हाजर होंगे सियासी रंग में विशेश खबरो के साथ है